किसी भी सोंबार की इश्टिमी के दिन शिवलिंग पर अगर लगा दिया जाए, जिन्दगी में दुख तुमारे आसपास भी नहीं भटक सकता, सुख की अनुभूती होगी शियो महापुराण की कठा करती है, बड़े ज्धान से सुनना, कभी जिन्दगी में अगर मुका मिल जाए, कभी जीवन में तुमारे घर में गवमाता हो, या कोई कवचाला हो, और तुम्हें मालूम है कि ये काय काही दूद है, ये गवमाता काही दूद है, तो कभी जीवन म अगर मुका मिल जाए, और अगर तुम्हें कोई कह दे कि तेरी किस्मत में सुख नहीं है, तेरी किस्मत में ठक के खाना लिखाए, तेरी किस्मत में दुख लिखाए, तेरी किस्मत में हमेसा ठक के खाना लिखाए, कोई कह दे तुमको, तो उसकी सुन लेना, और आखरी में केवल बेल पत्री का ये बीच वाले भाग पर गव माता अगर देशी गाय अगर कहीं हो उसका अगर दूद सुभा का समय का मिल जाए शाम का दूद नहीं सुभा का यदि दूद मिल जाए इस बेल पत्री के मद्ध भाग में आप लोग आस्था चैनल पर आप इस पत्ती बीट की पत्ती के मद्ध भाग में थोड़ा सा दूद लगाकर मीचे के भाग में भी थोड़ा सा दूद लगाकर दोनों पत्तियों में ग लगी में दुख तुम्हारे आसपास भी नहीं भटक सकता सुख की अनुभूती हो गी में दुख में भी सुख आएगा कि समत में दुख लिखा गोट आएगा पर दुख में भी सुक की अनुगोगा आएगा दुख पर भान नहीं होने देग talk खोई में अगर ठोकर लगी है तो थोड़ी तो चोट लगेगी पर जूता पेहने हो तो ज्यादा लगेगी क्या जम के तो बोलो रहे नहीं लगे क्योंकि जूता पेहन रखा तुमने हैं ॥ो नहीं लगेगी जूतना लगी कंश्ट भूआerd फुड़ा कस्तु हुआ पर इतना नहीं हुआ अगर नंगे पे रोता चोट लगती तो जादा लगता अश्टमी बहुत सुंदर दिवस है बहुत-बहुत बढ़ाईया महाराज़ा सौंबर की अश्टमी का मतलब आपको इंदोर की कथा में बताया था जिस दिन शंकर और पार अरवती के अकेले मिलन का नहीं 64 योगनिया तक भगवान संकर से मिलने के लिए आती है जिस लड़के की साधी नहीं हो रही हो सुंबर की अश्टमी पढ़ने पर एक लाल फूल चंदन में लगाकर जहां पर असोक सुंदरी का स्थान है उस असोक सुंदरी वाले स्थान पर ले जाकर अगर सुंबर की अश्टमी पढ़ने पर लड़का ये लड़की जिसका विवा नहीं होता वो चड़ा देता है मात्र तीन महीने में उसका विवा पक्का हो जाता है मात्र तीन महीने आशोक सुंदरी के इस्थान शिव बहुत तकलीफ है और नी हो रा काम बहुत दिनों से लगे हो नहीं हो रहा हरा मुंग ले जाओ मुंग के दाने तो रहते हैं घर में केवल 31 मुंग के दाने लेकर जाएं 31 चावल के दाने लेकर जाएं और 31 ही बेलपत्र लेकर जाएं जिस दिन सुंबार की अश्टमी हो कौन से दिन कि सोंबार की अश्टमी हो उस दिन शंकर जी के मंदिर में जाओ पीन चीज़ लेकर जाओ मूं के दाने चावल बिल पर चावल जो 31 लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर रख दो चोखट पर कहीं पर भी एकांत में उसको रख दिया है मूं के जो दाने लेकर गए हो 31 वो नंदी के पास में जो नंदी का पाउं उचा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिए और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जो जगा है आपको पहले बताया है कथा में अशुक सुन्दरी जी का स्थान ये शिवलिंग ये जलाधारी जहां से पानी बहता है उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है जो शंकर वगवान की छ तेरा बच्चे हैं तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुन्दरी यहीं पर विराजमान होती है जहां से पानी नीचे गिरता है अर्थेक शिवलिंग के सामने एक मोटी सी लाइन होगी उस मोटी सी जो लाइने अशुक सुन्दरी वहाँ पर जो 31 बेल पत्र लेकर गये हो अपनी कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगाकर उस पर समर्पित करते जाओ उसकी डंडी जहां से पानी बैता है उस और होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो एक सुंबर की अश्टमी पर करकर देखना दूसरी सुंबर की अश्टमी आईगी अपने आप आपका काम हो गया होगा पावा से निवेदन को करो क्यों भटक रहे एक मात्र शू मंदर में जाडू लगा रही है अहिल्या भाई साधारे नसा भाव एक जाडू कई लोग कहते हैं माराजी आप कहते हैं मंदर में जागे जाडू लगाओ पोचा लगाओ तो जो हमने मंदर में रख रखा है सीपर आदिक आदिक जो भी सेवा करने वाला है काम करने वाला है वर कर है वो कर रहा है तो हम क्यों करें अरे भाई एक बात याद रखना आप सबसे पूछना चाहूंगा आप लोग करते हो कि मंदिर की सफाई जो वरकर रखा है उसे करना चाहिए मंदिर की सफाई जो पुजारी रखा है उसको करना चाहिए मैं आप से पूछना चाहता हूँ, कि आपके घर में जो तिजोरी है, दिवाली पे उसकी सफाई कोन करता है? नोकर करता है? अरे बोलते तो जाओ, नोकर करेगा? नहीं, वरकर करेगा? नहीं, सिपर करेगा? नहीं, तिजोरी की सफाई, कोई दूसरा नहीं करता, तिजोरी की स दफाई ना पुजारी करे ना कोई वर्कर करे जो दर्शन करने जाए वो करे क्योंकि यह तिजोरी है हमारी यह तिजोरी है हमारी यहां से हमें मिलता है यह मेरा देवदीदेव महादेव देता है कि और और धतूरे का फूल काटे वाला गत्तु राद और उसमें लगने वाला एक कुष्प आस्ता चैनल पर आप लोग देख रहे होंगे धातूरे के फूल का दर्शाट गत्तूरा और धातूरे का पुष्प जोटा सा को दहाए ज्यादा बड़ा नहीं है काटा लग रहा है धतूरा लग रहा है और उ इस धतूरे के नीचे की डंडी लाल कलर की होती है अगर वो सोंबार की अश्टमी को देवादिदेव महादेव को समर्पित करी जाती है तो उसके घर में कभी संपदा की कमी नहीं होती है वो धतूरा है साधरण नहीं है धतूरे में भी लाल डंडी जैसे धतूरा गोल होता है उसके नीचे चोटी सी डंडी देखा है आप लोगों ने अरे देखी किन देखी बुलो धतूरा रेखा है ना धतूरे के अंदर नीचे चोटी सी डंडी होती है जब तोड़ोगे तो वो डंडी का कलर अगर लाल है वो कभी हम तो कहेंगे जैसे बड़ी बिमारी जिसको हो जाती है लीवर किड्नी कैंसर आधिक आधिक बड़ी बिमारियों से जो जूज रहा होता है प्रयास करो प्रृयास महामर्त्युन्जे करकर महामर्त्युन्जे का इसमर्ण और ए लाल दंडी का धतूरा प्रेयासकरना एक धतूरा मिल जाए या पांश धतूरे मिल जाए किसी वी एक आंटेश्वर ओस्टaker पर जो शिव मंदिर एकांत में हो जहां कोई जाता आता नहीं हो, वैसे तो अब बहुत मुश्किल है कि एसा मंदिर मिल जाये जहां कोई जाता आता नहीं हो पहले की बात दूसरी है अब बात दूसरी है फिर भी कहीं आप रोड पे से निकल रहे हो एकांतेश्वर महादेव अगर आपका दिख जाए बहुत बिमारियों से गरसी तो हो तो भी महामृत्युन्जे जाप का इस्मर्ण करकर या किसी विद्वत ब्रहम्मंजन से महामृत्युन्जे मंत्र का जाप कराकर या भगवान शिव के मंत्र का जाप स्वयम करकर वो भी ना बने तो पंचाक्षर मंत्र नमस्षिवाए शडाक्षर मंत्र ओम नमस्षिवाए या श्री शिवाए नमस्टुभ्यम जब कर वो लाल तंडी का धतूरा पाच एकांतेश्वर महादेव को आप समर्पित कर सकते हैं रोग ठम जाएगा जो दवाई खाओगे वो शरीर को लगना प्रारम्ब हो जाएगी और आप स्वस्त होना प्रारम्ब हो जाएगी अगर बड़ा रोग आछा का चार के मंदर में जाओ और शिवा जी का पुजन करकर अपर सुस्ट बांदी बेडशा है इसकी कानों में ओमनमष्च उश्वाई बोलकर आप जाईए आपकी कामन नंधी कषि उख्यां परीद करेंुए लाएवज़ हम्र ईशिव ऍशी आ χुर एक बेलपत्र नंदीकिश्वर की और चड़ा और बहुत ध्यान दीजिए मारा अगर कोई काम अटक रहा है नहीं हो रहा बहुत र्यास करा तो भगवान शंकर के मंदिर में पाच बेलपत्र चड़ाईए और शंकर भगवान की जो छोटी लड़की है अशुक संदरी आपको पर दिया लगा दीजिए साइड में और फिर अपने घर पर आजाईए आपका कारे सफल होना प्रारम हो जाएगा नंदीकिश्वर का इस्तमर्ण कर लेने पर जीवा आनंद सुख की अनुभूती करता है आनंद सुख को पागवान नंदीकिश्वर करता है पूरी दुनिया होती वह अगर पर जाता है तो जितनी देर तक उसके मूँ से घुन्द की आवाज निकलती है उतनी देर तक पानी का बुल्गुला निकलता रहता है और साथ या आड़ वार बोलने से व्यक्ति हपलाना चोड़ देता है और तो अश्टमी के दिन यह उपाए खरे अगर यह चैनल में नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा हर हर महादेव श्रीच वाय नमस्तूब भ्याँ